हेलो चिल्ड्रन, आशा करती हूँ आप सभी अपने घर पे सेफ होंगे, अच्छे से होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं chapter number nine, the living organisms and their surroundings. Living organisms कौन होते हैं? जीवित प्राणी को हम लिविंग ऑर्गेनिजम्स कहते हैं और उनके आसपास की जगह को हम सराउंडिंग्स कहते हैं। इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं कि किस तरीके से जीवित प्राणी या लिविंग ऑर्गेनिजम्स अपने लिए रहने की और खाने की व्यवस्था करते हैं। जब उस जगह पर रहते रहते उन्हें खाने को नहीं मिलता है या उन्हें प्रॉपर क्लाइमेट या टेम्परेचर या तापमान नहीं मिलता है तो वो उस जगह से उठकर किसी और जगह कुछ दिनों के लिए चले जाते हैं। और किस तरीके से वो उस जगह पर रहते हुए अपने आप को उस वातावरण में, उस टेम्परेचर में, उस मौसम में, उस क्लाइमेट में, उन, उस प्रकार की जो कंडीशंस होती हैं उनमें ढालने की कोशिश करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का chapter the living organisms and their surroundings. Question number one given in this chapter is what is a habitat? Habitat क्या होता है? हैबिटेट मतलब वह जगह जहाँ हम रहते हैं। आंसर है habitat means a dwelling place, a home, the surroundings where organisms live is called a habitat. The organisms depend for their food, water, air, shelter and other needs on their habitat. Several kind of plants and animals may share the same habitat. Habitat मतलब होता है वह जगह जहाँ हम रहते हैं या हमारा घर। सराउंडिंग्स जहाँ पर आसपास का वातावरण, जहाँ पर सारे ऑर्गेनिजम्स एक साथ रहते हैं। ऑर्गेनिजम्स डिपेंड होते हैं अपने खाने के ऊपर, अब पानी के ऊपर, हवा, अपने रहने की जगह और दूसरे कई प्रकार की जरूरतों के लिए अपने हैबिटेट्स पर, हमारे घर, अपने घरों पर। बहुत सारे प्लांट्स और एनिमल्स जो होते हैं वो अपने रहने की जगह दूसरे प्लांट और एनिमल्स के साथ शेयर करते हैं। जैसे कि हम एक एग्जाम्पल ले सकते हैं फॉरेस्ट। फॉरेस्ट में कई प्रकार के एनिमल्स एक साथ रहते हैं, कई पेड़ एक साथ रहते हैं और वो वहाँ पर उपस्थित जो भी चीजें हैं, खाना है, हवा है, मिट्टी है, पानी है, सबको एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। दूसरा एग्जाम्पल हम ले सकते हैं वो है पानी। तालाब, नदी या आप सरोवर कहें, झील कहें, वहाँ पे भी जितने भी प्रकार के एनिमल्स होते हैं, एक्वेटिक एनिमल्स या पानी में रहने वाले जीव होते हैं, वो सभी एक दूसरे के साथ मिलकर वहाँ पे उपस्थित जो भी चीजें होती हैं, जैसे हवा है, पानी है, पानी में उपस्थित ऑक्सीजन गैस है, उसी प्रकार से खाना है, वो सभी मिलकर एक दूसरे के साथ उसे मिल बांट कर खाते हैं या शेयर करते हैं।
Question number two है, how are cactus adapted to survive in a desert? Cactus का पौधा आप सभी ने देखा होगा जिसमें कांटे लगे हुए होते हैं, कटीली झाड़ी होती है या कटीला एक पौधा होता है जिसमें कांटे लगे हुए होते हैं। तो कैक्टस किस तरीके से अपने आप को डेजर्ट में, डेजर्ट मतलब होता है रेगिस्तान, रेगिस्तान में रहने के लिए अपने आप को बना लेता है। मीन्स किस तरीके से कैक्टस में कौन सी ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जिससे वो रेगिस्तान में रह सकता है। क्वेश्चन आंसर है, cactus lose very little water through transpiration. जब ट्रांसपिरेशन होता है, ट्रांसपिरेशन का मतलब होता है पौधों से, पौधों की पत्तियों से पानी निकल जाना। जब अत्यधिक गर्मी होती है तो पौधे में से पानी ड्रॉप ड्रॉप निकलता है, मतलब पौधे में उपस्थित छोटे छोटे जो पोर्स होते हैं, जो छेदे होते हैं, उनमें से पानी लगातार निकलता रहता है। लेकिन कैक्टस एक ऐसा पौधा है जो कि ट्रांसपिरेशन के द्वारा बहुत कम पानी अपने शरीर से निकलने देता है। The leaves in cactus plants are present in the shape of spines. अब कैक्टस के पौधे में जो पत्ते होते हैं, लीव्स होते हैं, वो छोटे-छोटे कांटे के, कांटों के रूप में होते हैं। These, this helps in reducing loss of water, और जिसकी वजह से पानी का निकलना, रिड्यूस होना, कम होना बहुत ही कम रहता है। This help in reducing loss of water from the leaves through transpiration. Its stem is converted into a leaf like structure. इनका जो तना होता है कैक्टस का, वो एक पत्ते नुमा स्ट्रक्चर में कन्वर्टेड होता है। Photosynthesis in these plants is usually carried out by the stems. अब इन पौधों में फोटोसिंथेसिस प्रोसेस जो है, जहाँ, जहाँ पर पौधे अपना खाना खुद बनाते हैं, जिस प्रक्रिया के द्वारा, जिस क्रिया के द्वारा, वो यूजुअली मोस्टली जो है वो स्टेम्स के द्वारा, इन तनों के द्वारा, जो पत्ती नुमा तने होते हैं उनके द्वारा किया जाता है। The stem is also covered with a thick waxy layer. अब जो स्टेम होती है, जो तना होता है, उसमें एक बहुत ही मोटी वैक्स की लेयर होती है। वैक्सी लेयर मतलब जैसे जो एक मोटा गद्दा गद्दा नुमा या गद्देदार लेयर होती, परत होती है, which helps to retain water, जो पानी को निकलने से, पत्ते से निकलने से या सूखने से बचाता है। Cactus plants have roots that go very deep into the soil. Cactus plants में जो रूट होती हैं, जड़ें होती हैं, वो बहुत नीचे तक मिट्टी में जाती हैं और इसका कारण ये है फॉर एब्जॉर्बिंग वाटर, पानी को एब्जॉर्ब करने के लिए। Next question, fill in the blanks, fill up the blanks, question number 3।
A, the presence of specific features which enable a plant or an animal to live in a particular habitat is called. कुछ विशेष प्रकार के फीचर्स जो प्लांट और एनिमल्स में पाए जाते हैं, जो कि उन्हें एक पर्टिकुलर आवास में रहने के लिए प्रतिबंधित कर देते हैं या सिखा देते हैं उन्हें उस जगह पर रहना, उसे हम क्या कहते हैं? आंसर है एडाप्टेशन। एडेप्टेशन। एडाप्टेशन का मतलब होता है कि हम किसी एक जगह पर रहना सीख जाते हैं, हम अपने आप को ढाल लेते हैं उस टेम्परेचर में, उस जगह में उपस्थित चीजों के अनुसार, उसे हम एडाप्टेशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, the habitats of the plants and animals that live on land are called dash habitat. Plant और एनिमल्स की रहने की वो जगह जहाँ पर वो रहते हैं उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम टेरेस्ट्रियल हैबिटेट कहते हैं। मतलब जब एनिमल्स धरती के ऊपर रहते हैं उसे हम टेरेस्ट्रियल हैबिटेट कहते हैं। C part, the habitats of plants and animals that live in water are called. जो पौधे और एनिमल्स पानी में रहते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें एक्वेटिक हैबिटेट कहा जाता है। Soil, water and air. Soil, water और एयर ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं हैबिटेट के? Soil, water and air are abiotic factors of a habitat. Abiotic मतलब जिनमें जीवन नहीं होता है, एबायोटिक फैक्टर्स होते हैं हैबिटेट के। Changes in our surrounding that makes us respond to them are called. वातावरण में वह बदलाव, वह परिवर्तन जो हमें उस परिवर्तन में रहना सिखाता है या उसे अर्पण करना या उसे एक्सेप्ट करना सिखाता है, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम स्टिमुलाई कहते हैं। Stimuli, S T I M U L I. Question number four, which of the things in the following list are non living? इनमें से कौन सी चीजें हैं जिनमें जीवन नहीं है? प्लो, प्लो मतलब होता है हल। हल, वो हल सॉल्व नहीं, सॉल्यूशन नहीं, हल मतलब होता है जो किसान अपने खेत में इस्तेमाल करते हैं। हल, plough. Mushroom, sewing machine, sewing machine मतलब होता है सिलाई मशीन, आप इसे सीविंग मशीन या सीविंग मशीन दोनों कह सकते हैं। Radio, boat, water hyacinth, earthworm. तो इनमें से नॉन लिविंग है प्लो, दूसरा है सीविंग मशीन या सिलाई machine, radio, boat. Question number five, give an example of a non-living thing which shows any two characteristics of living things. आपको कोई दो ऐसे उदाहरण देना है नॉन लिविंग थिंग्स के, अजीवित चीजों के, जो कि यह बताता है कि उनमें भी कोई ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स या विशेषताएँ हैं लिविंग थिंग्स के जैसे ही। Bus and machine. Bus and machine both shows movement and consume energy. Bus भी मूव करती है, मशीन भी मूव करती है, मतलब मशीन भी चलती है। ये दोनों मूवमेंट शो करते हैं और एनर्जी को यूज करते हैं। जैसे कि लिविंग थिंग्स जो हैं वो भी इधर से उधर जाते हैं और इधर से उधर जाने में उन्हें एनर्जी या ताकत की ज़रूरत पड़ती है। तो द आंसर क्या है? Answer is bus and machine. Question number six, which of the non-living things listed below were once part of a living thing? इनमें से कौन सी ऐसी अजीवित वस्तु है जो पहले कभी लिविंग थिंग, जीवित वस्तुओं की का एक भाग हुआ करता था, पार्ट हुआ करता था? तो पहला है butter, leather, soil, wool, electric bulb, cooking oil, salt, apple, rubber. Answers हैं बटर। बटर दूध से बनता है, मक्खन। लेदर जो है कि चमड़ा, चमड़ा जो है वो किसी भी इंसान के शरीर के मांस से बनता है। वूल यानी ऊन जो है शीप से या भेड़ से निकाला जाता है। कुकिंग ऑयल, कुकिंग ऑयल पौधों से बनता है। एप्पल फ्रूट है एक, और रबर, ये सभी जो हैं वो कभी एक लिविंग थिंग के पार्ट हुआ करते हैं। Question number seven, list the common characteristics of the living things. Living things के कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताइए। Living things have certain common characteristics. Living things में कई कैरेक्टरिस्टिक्स पाए जाते हैं। पहला है दे नीड फूड, उन्हें खाना चाहिए। दे रिस्पायर, वो भी सांस लेते हैं। एंड एक्सक्रीट, एक्सक्रीट मतलब जो खाया, जो पचा हुआ भोजन होता है उसे शरीर के बाहर निकालना। Respond to the, to their environment, अपने आसपास की जगह के हिसाब से अपने आप को ढालना। रिप्रोड्यूस, अपने से नया एक प्रोड्यूस करना। ग्रो करना यानी बढ़ना। एंड शो मूवमेंट माने एक से जग, एक मीन्स एक जगह से दूसरी जगह जाना।